अस्सलाम वालेकुम welcome back to Maa ki Bavarchi. आज मैं आपके लिए बनाने वाली हूँ लड्डू। बहुत मज़े के ड्राई फ्रूट वाले लड्डू बहुत अच्छे बनने बनेंगे। ये ईद के लिए स्पेशल recipe है तो बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए आपको चाहिए ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स में है काजू, बादाम, पिस्ता और किशमिश और ख़रबूज़े के बीज, सॉरी तरबूज़ के बीज और खजूर है मेरे पास, आधा किलो खजूर है। मैंने इसको बीज निकाल लिया है और ज़्यादा मैश नहीं किया है मोटा मोटा ही रखा है। अब जो है पिस्ते और बादाम काजू को मैं मोटा मोटा मतलब ज़्यादा फ़ाइन इसको नहीं चॉप करना, बस एक में दो तीन हो जाए उस तरह का। मैंने दो टेबल स्पून के करीब तरबूज़ के बीज लिए हैं और उसके बाद जो है एक पाव काजू बादाम पिस्ते ले लिए हैं और किशमिश और एक जो है क्या बोलते हैं उसको, एक कप के करीब मैंने खोपरा लिया है, हुआ है इसमें और आधा किलो खजूर ले लें। खजूर को बस बीज निकाल के साफ़ कर लिया है। देखिए इस तरह से मैं काट रही हूँ। और किशमिश जो है मैं फ्राई नहीं कर रही हूँ, दूसरी खजूर वाली प्लेट है उसमें डाल रही हूँ, क्योंकि जब खजूर, सॉरी, किशमिश जो है फ्राई होती है तो डबल हो जाती है, अंगूर बन जाती है, इसलिए फ्राई ना करें उसको, बाद में मिक्स कर देंगे ऐसे ही। देखिए मैंने इस तरह से चॉप कर लिया है। एक कप मेरे पास सूखा नारियल है, इसको ग्रेट कर लिया है मैंने, सौ ग्राम के करीब होगा ये। और एक टीस्पून से थोड़ा सा ज़्यादा है ये घी, देसी घी है। देखिए इतने ही घी में मैं फ्राई करूँगी, ज़्यादा घी ऐड करने की भी ज़रूरत नहीं है इसमें। पहले तो जाएगा तरबूज के बीज, थोड़ा सा ये ये हो जाए, थोड़ा सा भुन जाए, इसके बाद डाल देंगे काजू बादाम जो भी मैंने कट किया हुआ है वो। बस भुन जाए, दो तीन मिनट के करीब ये भून लेना है। भूनने के बाद इसमें जाएगा, मुश्किल से आधे घंटे में बन जाएंगे आपके लड्डू, सिर्फ खजूर के बीज निकालने का ही वक्त लगेगा आपको। इसके बाद मैं ऐड कर दे रही हूँ इसमें खोपरा ऐड कर दिया। खोपरा ऐड करने के बाद जो है नारियल ज़्यादा आपको हाई फ्लेम पे नहीं करना, मीडियम फ्लेम पे इसको भूनना है ताकि कलर जो है उसका ज़्यादा ना आ जाए। इसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ खजूर और किशमिश और इसको मिक्स करना है। मीडियम फ्लेम रख दें या फिर पूरा स्लिम कर दें, बस मिक्स करना है इसको। मिक्स करने के बाद इसको ठंडा कर लें अच्छे से। मिक्स करने के बाद मैंने चूल्हा ऑफ़ कर दिया था इस वक्त। और इसमें जाएगा इलायची पाउडर, हरी इलायची पाउडर हाफ़ टी स्पून के करीब ये जाएगा और इसको बस ठंडा कर लें। देखिए मिक्सचर हमारा बनकर तैयार है ये। थोड़ा सा हाथ लगाने के लायक हो जाए तो एक प्लेट में निकाल लें, इसको अच्छे से मिक्स कर दें ताकि एक अच्छा सा आपको laddu बनाने के लिए आसानी हो जाए। बस हर चीज़ खजूर में मिक्स हो जाए। अच्छे से बाइंड होने के बाद आपका पोर्शन जितना भी आप laddu बनाना चाह रहे हो, बड़ा या फिर छोटा। मैंने काफ़ी बड़ा भी नहीं बनाया और काफ़ी छोटा भी नहीं बनाया, मीडियम साइज़ का है ये laddu। और ये बहुत हेल्दी है, ना इसमें शक्कर है, ना इसमें गुड़ है, एकदम हेल्दी वाला इम्यूनिटी को आपकी स्ट्रॉन्ग करेगा ये खाने से। ईद के मौके पे ज़रूर बनाएँ इसको। अगर आपने laddu ज़्यादा बड़ा साइज़ का बना दिया तो अगर कोई कंप्लीट नहीं कर सका, खा नहीं सका तो वेस्ट हो जाएगा। अगर छोटे बनाएँगे तो दिखने में भी अच्छे लगेंगे और खाने में भी अच्छे लगेंगे, वेस्ट भी नहीं होगा। तो इसी तरह से मैं सारे laddu बना लूँगी। क्वांटिटी जो है अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो आप काजू बादाम की। आप इसमें अखरोट ऐड कर सकते हो और किशमिश, काली वाली, बड़ी वाली, आपकी मर्ज़ी है जो आपने ऐड करना है। मखाने आपकी चॉइस पे डिपेंड करता है कि आप कौन से ड्राई फ्रूट्स ऐड करना चाहते हो। एक कप अगर ड्राई फ्रूट है तो दो कप आपका होना चाहिए, दो से डेढ़ कप के करीब खजूर, ताकि वो बाइंड अच्छे से हो जाए। देखिए मैंने इसी तरह से सारे बना लिए हैं। ये laddu आपकी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करेगा। वैसे ही कोरोना का टाइम चल रहा है, बहुत अच्छे बनेंगे ये laddu, इसको बना के ज़रूर खाएं। उम्मीद है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आए तो वही लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट कर देना। कमेंट के ज़रिए अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि आप किस तरह की वीडियोस देखना चाहते हो और आगे कि आपको पसंद आई नहीं पसंद आई वीडियो। और मुझे इंस्टा पे ज़रूर फॉलो कीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा recipe को। तो इसी तरह से अच्छी और हेल्दी रेसिपीज़ के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए रखें ख़याल। अल्लाह हाफिज़।